इंडोनेशिया में एक फुटबॉल मैच के बाद हुई हिंसा में मरने वालों की संख्या एक सौ चौहत्तर पार कर गई है, जबकि सैकड़ों लोग घायल बताए जा रहे हैं। इस भीषण हिंसा को लेकर इंडोनेशिया के फुटबॉल संघ ने दुख जताया है। साथ ही अगले एक सप्ताह में होने वाले सभी मैचों पर पाबंदी लगा दी है। इस घटना के जांच के भी आदेश दिए गए हैं। घटना शनिवार रात इंडोनेशियाई लीग बीआरआई लीगा वन के एक फुटबॉल मैच के बाद हुई। मिली जानकारी के मुताबिक अरेमा एफसी और परसेबाया सुरबाया के बीच मैच के बाद हारने वाले पक्ष के समर्थकों द्वारा पिच पर हमला कर दिया गया, जिसके बाद अधिकारियों को आंसू गैस छोड़नी पड़ी, जिससे भगदड़ मच गई। बताया जा रहा है कि कई लोगों की मौत दम घुटने की वजह से भी हुई है। सोशल मीडिया पर इस घटना को लेकर कई वीडियो भी सामने आ रही हैं। वहीं इस हिंसा में मरने वालों की संख्या एक सौ चौहत्तर पार कर गई है, जबकि कई लोग घायल हो गए हैं। वहीं इंडोनेशिया के फुटबॉल संघ ने एक बयान जारी कर घटना पर खेद व्यक्त किया और कहा कि खेल के बाद जो हुआ उसकी जांच शुरू करने के लिए एक टीम मलंग के लिए रवाना हो गई है।